हेलो दोस्तों, हिंदी की बिंदी चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी के लिए दिगंत भाग दो, कक्षा बारह। तो bpsc की जो ये पुस्तक है कक्षा बारह के लिए, उससे महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर मैं लेके आई हूँ। तो जैसा कि आप सभी की bpsc की तैयारी चल रही है, तो इसी संबंध में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों पर हम चर्चा करेंगे, ठीक है। क्योंकि अगर SCERT से प्रश्न पूछा जाता है तो ये प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण है, और बाकी क्योंकि ये हिंदी साहित्य है तो वहाँ भी ये प्रश्न उत्तर इम्पोर्टेंट है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं अपने प्रश्नों को। तो यह पहला प्रश्न बातचीत, जो कि बालकृष्ण भट्ट जिसके रचनाकार हैं, उससे प्रश्न है, बालकृष्ण भट्ट किस काल के रचनाकार हैं? तो बालकृष्ण भट्ट आधुनिक काल के रचनाकार हैं। अगला प्रश्न है, बालकृष्ण भट्ट की रचना बातचीत क्या है? एकांकी है, कहानी है, यात्रा संस्मरण है या फिर ललित निबंध है? तो ये उनके द्वारा लिखा गया ललित निबंध है। अगला प्रश्न है, बातचीत शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है? तो कोई भी कहानी आप पढ़ते हैं या कोई भी रचना आप पढ़ते हैं तो आपको उसके विधा के बारे में पता होना चाहिए। तो ये मैंने आप सभी को जितने भी कक्षा ग्यारह और बारह में रचनाएं दी गई हैं उन सभी रचनाओं के बारे में बताया था कि किसकी विधा कौन सी है और रचनाकार कौन है। इसके अलावा जो रचनाकार दिए गए हैं उनके प्रकाशन वर्ष भी मैं बता चुकी हूँ कक्षा बारह की, ग्यारह बारह की, ठीक है। तो जो भी चीज़ें महत्वपूर्ण हैं एक एक टॉपिक मैं आपको लाइन से कराती जा रही हूँ। तो यहाँ पे निबंधकार का नाम आपसे पूछा है बातचीत निबंध का, तो ये है बालकृष्ण भट्ट। चलिए अगला प्रश्न है, बालकृष्ण भट्ट का जन्म कब हुआ था? तो तेईस जून अठारह सौ चौवालीस ईस्वी में। अगला प्रश्न है, बालकृष्ण भट्ट का निधन कब हुआ था? तो बीस जुलाई उन्नीस सौ चौदह में। हालांकि निधन के बारे में कम ही प्रश्न पूछा जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, बालकृष्ण भट्ट का निवास स्थान कहाँ था? तो इनका निवास स्थान इलाहाबाद उत्तर प्रदेश था, ठीक है। तो जन्म स्थान और जन्म वर्ष ये दोनों चीज़ें मैंने चर्चा की थी, तो आपकी उस चीज़ों से तैयारी हो जाएगी। चलिए, बालकृष्ण भट्ट ने मोटा मोटी कुल कितने निबंध लिखे हैं? तो उनके द्वारा लगभग एक हजार निबंध जो है लिखे गए हैं। अगला प्रश्न है, बालकृष्ण भट्ट के प्रहसन का नाम बताइए। तो जैसा काम वैसा परिणाम, नई रोशनी का विष, आचार विडंबन, तो ये तीनों जो है उनके द्वारा लिखा गया प्रहसन है, ठीक है। अगला है, कौन सा उपन्यास बालकृष्ण भट्ट ने नहीं लिखा था? अब यहाँ पे देखिए, रहस्य कथा, नूतन ब्रह्मचारी, सौ अजान एक सुजान, ये तो उनके उपन्यास है। गुप्त बैरी, रसातल, रसातल यात्रा, उचित दक्षिणा, हमारी घड़ी, सद्भाव का अभाव, तो ये सभी उनके द्वारा लिखा गया है। चलिए आपको इतना भी नहीं पता, मैं बता देती हूँ, क्योंकि अगर आपके अगर मैं बताऊँ तो उपन्यासों की अगर इनकी बात की जाए बालकृष्ण भट्ट की, तो आपको सिर्फ रहस्य कथा, नूतन ब्रह्मचारी और सौ अजान एक सुजान के बारे में पता है, ठीक है। आपको इतना ही पता है, इनके बारे में नहीं पता। तो अब आप क्या करेंगे, आपको पता है कि अजात शत्रु किसका है, आपको इसका आंसर तो पता है, अजात शत्रु बहुत ही महत्वपूर्ण उपन्यास है, किसका है? तो प्रसाद जी का, जयशंकर प्रसाद जी का। तो आपको ये अगर कई बार होता है कि आपको प्रश्न ना मतलब उत्तर सारे ना पता हो तो जो गलत उत्तर है उससे भी आपको सही आंसर आपको पता चल जाता है, तो हमें इससे उसका उत्तर पता चल गया, ठीक है। चलिए फिर यहाँ पे खाली स्थान भरो है कि अनेक प्रकार की शक्तियाँ जो वरदान की भांति ईश्वर ने मनुष्य को दी है उनमें डैश भी एक है। तो स्पर्श शक्ति, श्रवण शक्ति, घ्राण शक्ति, वो है वाक शक्ति यानी बोलने की शक्ति। ये हमें उनके निबंध बातचीत में दिया गया है, ये उनके द्वारा दिया गया कथन है, ठीक है। अब इसके अलावा इसमें एडिसन का क्या मत है वो भी बताया गया है। तो एडिसन का मत क्या है? सच्ची बात तीन व्यक्तियों में भी हो सकती है, ये नहीं है। झूठी बातचीत चार व्यक्तियों में भी होती है, ये भी नहीं है। सच्ची बातचीत पांच व्यक्तियों में भी हो सकती है, ये भी नहीं है। उनके द्वारा क्या कहा गया है कि एडिसन का मत क्या है? असल बातचीत सिर्फ दो व्यक्तियों में हो सकती है। तो झूठ तो दस व्यक्तियों में हो सकती है, इन सब पे उन्होंने नहीं चर्चा की है, लेकिन असल जो बातचीत होती है वो सिर्फ दो व्यक्तियों में हो सकती है, ये बात उनके द्वारा कही गई है। एडिसन ने ये विचार दिए हैं जिसका जिक्र उन्होंने अपने निबंध में किया है। चलिए अगला प्रश्न है, बातचीत शीर्षक निबंध किस विधा की रचना है? तो ये एक निबंध है। चलिए, बातचीत शीर्षक निबंध के अनुसार जो कुछ मवाद या धुआं जमा रहता है वह भाप बनकर निकल जाता है, कैसे? तो इसका सही उत्तर है बातचीत के जरिए। तो जब भी मनुष्य को कभी भी कोई दिक्कत आती है तो क्या कहा जाता है कि जब भी आप किसी परेशानी में हो अपना दुख दर्द दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि शेयर जब हम दूसरों से कर लेते हैं अपनी बातचीत तो हमारा मन भी हल्का हो जाता है और वो परेशानी भी कहते हैं बट जाती है, आपके दिमाग से थोड़ी हल्की हो जाएगी। तो हम बातचीत के जरिए जो है ऐसी समस्याओं को हल कर सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, बालकृष्ण भट्ट प्रारंभ में किस विषय का अध्ययन किए? तो उन्होंने प्रारंभ में संस्कृत विषय का अध्ययन किया।
अब चलिए आगे जो है, उसने कहा था, जो कि पाठ दो है, जिसके रचनाकार हैं चंद्रधर शर्मा गुलेरी, इसके प्रश्न उत्तर करेंगे। तो प्रश्न है, उसने कहा था कहानी के नायक है, तो इसके नायक है लहना सिंह। उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है, तो ये एक कर्म प्रधान, कर्म दिखाया गया है कि कितना विशेष है, तो ये कर्म प्रधान कहानी है। उसने कहा था कहानी में किस शहर का चित्रण है, तो इसमें अमृतसर का चित्रण है। जर्मन पलटन को किसने मार गिराया था, तो लहना सिंह ने। उसने कहा था कहानी का प्रकाशन वर्ष क्या है, तो 1915 ईस्वी, ठीक है। गुलेरी जी के प्रमुख निबंधों के नाम बताइए। कछुआ धर्म, डिंगल, संस्कृत के टिपरारी, मारेसी, मोही, कुंठा, पुरानी हिंदी, देवाना प्रिय। तो यहाँ पे और दूसरा जो देखिए वो भी चांसेस ज़्यादा रहता है, जब उपयुक्त सभी हो ऑप्शन में तो ज़्यादातर यही उत्तर रहता है। तो यहाँ पे इसके हिसाब से भी आप इनके उत्तर लगा सकते हैं। हालांकि इनको, इनका जो जीवन परिचय है वो भी आपको पढ़ना पड़ेगा, तभी आप इनके उत्तर दे सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, उसने कहा था कहानी की क्या विशेषता है, तो ये दिव्य प्रेम कहानी है, युद्ध पर आधारित कहानी है, प्रेम व बलिदान की कहानी है। तो यहाँ पे उपयुक्त तीनों ही ऑप्शन इसके सही है, ठीक है। अगला है, कुछ पाठ, किस पाठ में यह उक्ति आई है, मृत्यु के पश्चात पहले स्मृति बहुत साफ हो जाती है। तो मृत्यु के कुछ समय पूर्व जो है स्मृति बहुत साफ हो जाती है, ये उसने कहा था कहानी का कथन है और अन्य परीक्षाओं में भी ये कथन तो पूछा ही गया है। गुलेरी जी ने किन पत्रिकाओं का संपादन किया, तो उनके द्वारा समालोचक, काशी नागरी प्रचारिणी पत्रिका का संपादन किया गया। अगला प्रश्न है, किन विषयों पर गुलेरी जी ने लेखन किया है, तो उन्होंने प्राच्य विद्या, इतिहास, पुरातत्व, भाषा विज्ञान, समसामयिक विषय, यानी कि उपयुक्त तीनों विषयों पर उन्होंने अपने लेखन कार्य किया है। यहाँ पे आपने जो है एक शब्द बार बार पढ़ा है कि तेरी कुड़माई हो गई क्या, तो ये कुड़माई शब्द जो है, तो यहाँ पर कुड़माई शब्द जो है आपने कहानी में पढ़ा हुआ है, तो इस कुड़माई का क्या अर्थ है, तो वो है विवाह की। लड़का जो होता है बार बार क्या पूछता रहता है कि तेरी कुड़माई हो गई क्या, यही पूछता रहता है, उसका मतलब होता है विवाह। बिना फेरे घोड़ा बिगड़ता है और बिना लड़े सिपाही, यह पंक्ति किस कहानी में दी गई है, ये उसने कहा था कहानी का कथन है। लहना सिंह के भतीजे का नाम क्या था, तो लहना सिंह के भतीजे का नाम था कीरत सिंह। लहना सिंह कहाँ के रहने वाले थे, तो माझे के। तो हमें कहानी जो पढ़ रहे हैं उसमें जो जगह का जिक्र किया है वो भी आपको याद रखना जरूरी है। चलिए अगली कहानी, अगला जो निबंध है वो है संपूर्ण क्रांति, जिसके रचयिता हैं जयप्रकाश नारायण। चलिए इसके प्रश्न उत्तर करते हैं। निम्नांकित उदाहरण किस पाठ से लिया गया है? अपना देश पिछड़ा हुआ है, बावजूद इसके कि हमने लोकतंत्र की स्थापना की है, तो ये कथन संपूर्ण क्रांति से लिया गया है।
अगला प्रश्न है, संपूर्ण क्रांति के रचनाकार हैं तो इसके रचनाकार हैं जयप्रकाश नारायण। अगला है, जयप्रकाश नारायण को किसका दलाल कहा गया है? तो अमेरिका का दलाल जो है उनको कहा गया है। जयप्रकाश नारायण के बचपन का नाम क्या था? तो इनके बचपन का नाम था बाउल। जयप्रकाश नारायण का जन्म कब हुआ था? तो 11 अक्टूबर 1902 को। जयप्रकाश नारायण का निधन कब हुआ था? तो 8 अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नासी को। संपूर्ण क्रांति वाला पाठ भाषण के रूप में गांधी मैदान में जेपी यानी जयप्रकाश नारायण ने कब दिया था? तो यहाँ से ये भी प्रश्न आपका महत्वपूर्ण हो जाता है। तो ये भाषण उन्होंने 5 जून 1974 को दिया था। तो ये क्या है? संपूर्ण क्रांति उनके द्वारा दिया गया एक भाषण है, ठीक है। किस पाठ में आए हैं? अगर कोई डेमोक्रेसी का दुश्मन है तो वे लोग दुश्मन हैं जो जनता के शांतिमय कार्यक्रमों में बाधा डालते हैं, उनकी गिरफ्तारियां करते हैं, उन पर लाठी चलाते हैं, गोलियां चलाते हैं। तो ये बात संपूर्ण क्रांति में कही गई है। विद्यार्थी और राजनीति निबंध किसका लिखा हुआ है? तो ये जयप्रकाश नारायण का लिखा हुआ है। दल विहीन लोकतंत्र किसके मूल उद्देश्यों में है? तो ये मार्क्सवाद तथा लेनिनवाद के उद्देश्यों में है। जयप्रकाश नारायण किस आंदोलन के क्रम में जेल में गए थे? तो ये सविनय अवज्ञा आंदोलन में के कारण जो है जेल में गए थे। चलिए अगला है अर्धनारीश्वर रामधारी सिंह दिनकर का, इसके प्रश्नोत्तर करते हैं। तो किस रचनाकार की पंक्तियां है? नारी स्वप्न है, नारी सुगंध है, नारी पुरुष की बाह पर झूलती हुई जूही की माला है। तो ये उनके निबंध अर्धनारीश्वर में से लिया गया है और अर्धनारीश्वर के रचनाकार है रामधारी सिंह दिनकर। ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित रचना है तो वो है उर्वशी। युद्ध और शांति की समस्या पर लिखी गई काव्यकृति है तो वो है कुरुक्षेत्र। अर्धनारीश्वर का किस विधा से संबंध है? तो ये उनके द्वारा लिखा गया निबंध है। अर्धनारीश्वर शीर्षक निबंध के निबंधकार का नाम को क्या है? तो वो है रामधारी सिंह दिनकर। रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कब हुआ था? तो तेईस सितंबर 1908 को। रामधारी सिंह दिनकर का निधन कब हुआ था? तो 24 अप्रैल 1974 को। और रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कहाँ हुआ था? तो सिमरिया बेगूसराय बिहार में उनका जन्म हुआ था। चलिए अगली कहानी है रोज अज्ञेय जी के द्वारा। चलिए अब इसके महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर कर लेते हैं। तो रोज कहानी के कहानीकार हैं, तो इसका के कहानीकार है अज्ञेय। और रोज का ही नाम बाद में क्या पड़ गया? तो गैंग्रीन पड़ा हुआ है। रोज कहानी का अक्सर प्रश्न आता है कि रोज कहानी का अन्य नाम क्या है, तो इसका अन्य नाम है गैंग्रीन, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। चलिए, मालती के पति का नाम क्या है? तो इनके पति का नाम था महेश्वर।
अज्ञेय जी का मूल निवास स्थान कहाँ है? तो वो है करतारपुर, पंजाब। रोज शीर्षक कहानी का पूर्व नाम क्या था? तो वो है गैंग्रीन। अक्सर नाम पूछा गया है तो ये याद रखिएगा। दोपहर में उस सूने आँगन में पैर रखते ही मुझे ऐसा जान पड़ा मानो उस पर किसी शाम की छाया मंडरा रही हो। ये कथन किस कहानी का है? तो ये रोज कहानी का है। अगला है किस पाठ में आया है? तीन बज गए, चार बज गए, ग्यारह बज गए, तो ये रोज कहानी में ये दिया गया है। मालती के द्वारा बार बार रह रह के समय देखना दिखाया गया है। मालती के पति पेशे से क्या है? तो वो एक डॉक्टर है। रोज शीर्षक कहानी में किसने पूछा तुम कुछ पढ़ती लिखती नहीं? ये बात लेखक ने पूछा था। मालती के पति का नाम क्या है? तो उनके पति का नाम महेश्वर है। रोज शीर्षक कहानी में टिटी किसके शरीर से चिप चिपक कर चुप हो गई था? तो टिटी जो है मालती के शरीर से टिटी उसकी बच्ची रहती है, तो अपनी माँ की गोद से चिपक के वो सो जाती है। चलिए अगला प्रश्न आ जाता है हमारा। तो प्रश्न है जगदीश चंद्र माथुर का जन्म कहाँ हुआ था? तो शाहजहांपुर, उत्तर प्रदेश में। जगदीश चंद्र माथुर को कौन सा पुरस्कार नहीं मिला था? तो भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार उनको नहीं मिला था। और तो कौन सा मिला था? तो विद्या वारिधि की उपाधि, कालिदास अवार्ड और बिहार राजभाषा पुरस्कार, ये तीनों उनको मिला हुआ है और ये उनको नहीं मिला हुआ है। ठीक है, अगला है वसुंधरा भोगी मानव और धर्मांध मानव एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। तो ये किस पाठ में आया है? तो ये ओ सदानीरा पाठ में आया हुआ है। धांगड़ शब्द का अर्थ ओराव भाषा में क्या है? तो धांगड़ जो शब्द है इसका अर्थ है भाड़े का मजदूर। अगला है चंपारण में गांधी जी के चमत्कार की कथा किसने लिखी है? तो ये राजेंद्र प्रसाद ने लिखी है। भगत सिंह जो पाठ है उससे प्रश्न उत्तर करेंगे। तो भगत सिंह के पिता कितनी बार जेल गए? तो उनके पिता जो है अनेक बार जेल गए थे। भगत सिंह की पहली गिरफ्तारी कब हुई थी? तो अक्टूबर 1926 में हुई थी। भगत सिंह के पिता कितनी बार जेल गए? तो ये हो गया अनेक बार गए थे। किसने कहा है जब देश के भाग्य का निर्णय हो रहा हो तो व्यक्तियों के भाग्य को पूर्णतया भुला देना चाहिए? ये बात भगत सिंह के द्वारा कही गई है। सुरक्षा कहाँ हो सकती है? तो चुनौती को झेलने में सुरक्षा हो सकती है, यानी लोगों की अगर सुरक्षा कैसे होगी? जब चुनौती को स्वीकार करेंगे उस चीज़ का हम सामना करेंगे। पंजाब की भाषा तथा लिपि की समस्या किस लेखक की रचना है? तो ये भगत सिंह की रचना है। भगत सिंह ने कैसी मृत्यु को सुंदर कहा है? तो देश सेवा के बदले दी गई फांसी को।
चलिए यहाँ पे हम ओ सदानीरा पाठ के प्रश्न उत्तर हम भी देख रहे थे जगदीश चंद्र माथुर का। तो देखिए, चंपारण में गांधी जी के चमत्कार की कथा किसने लिखी है? तो राजेंद्र प्रसाद ने। ये प्रश्न भी क्या है, किस पार्ट्स में आया है? कैसी है चंपारण की यह भूमि, मानो विस्मृति के हाथों अपनी बड़ी निधियों को सौंपने के लिए प्रस्तुत रहती है। ये किस पाठ से लिया गया है? तो ओ सदानीरा से। वर्तमान शिक्षा पद्धति को तो मैं खौफनाक और हे मानता हूँ। छोटे बच्चों के चरित्र और बुद्धि का विकास करने के बजाय यह पद्धति उन्हें बौना बनाती है। ये किसके विचार है? तो ये विचार महात्मा गांधी के हैं। मन कैसे ताल है? तो मन जो है गहरे और विशाल ताल है। चौर कैसे ताल है? तो ये उथले ताल है। वैशाली महोत्सव का प्रयोजन प्रतिवर्ष आयोजन किसने प्रारंभ कराया था? तो ये आरंभ जगदीश चंद्र माथुर के द्वारा कराया गया था। अब सिपाही की माँ जो कहानी है उसके प्रश्नोत्तर करेंगे। तो सिपाही की माँ इनमें से कौन है? सिपाही की माँ का नाम क्या है? तो वो है विशनी। अगला प्रश्न है, फौजी वहां लड़ने के लिए है, वे भाग नहीं सकते। जो फौज छोड़कर भागता है उसे गोली मार दी जाती है। तो ये बात किस पाठ से लिया गया है? ये कथन किस पाठ का है? तो सिपाही की माँ पाठ से। सिपाही की माँ एकांकी के एकांकीकार, तो ये क्या है? एकांकी। अब एकांकी क्या होता है? तो जिसमें एक अंक की कहानी हो उसको हम एकांकी कहते हैं। तो ये रचना किसकी है? मोहन राकेश की है। मोहन राकेश का जन्म कब हुआ था? तो 8 जनवरी 1925 को। मोहन राकेश का निधन कब हुआ था? तो 3 दिसंबर 1972 को। अब करेंगे प्रगीत और समाज नामवर सिंह के द्वारा इसके प्रश्नोत्तर। तो प्रगीत और समाज शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है? तो वो है नामवर सिंह। नामवर सिंह का जन्म कब हुआ था? तो 28 जुलाई 1927 को। नामवर सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? तो जीयनपुर, वाराणसी, उत्तर प्रदेश। नामवर सिंह के माता पिता का नाम क्या है? तो वागेश्वरी देवी एवं नागर सिंह। नामवर सिंह ने किस विषय पर पीएचडी की उपाधि प्राप्त की है? तो उन्होंने पृथ्वीराज रासो की भाषा पर पीएचडी की उपाधि प्राप्त की है। अब करेंगे बात ओम प्रकाश वाल्मीकि कृत जूठन की। तो जूठन क्या है? ये एक दलित आत्मकथा है। यहाँ पर तो आत्मकथा है तो हमने टिक कर दिया। अगर दलित आत्मकथा है तो ये दलित आत्मकथा है। जूठन शीर्षक आत्मकथा के लेखक कौन है? तो वो है ओम प्रकाश वाल्मीकि।
ओम प्रकाश वाल्मीकि का जन्म कब हुआ था? तो 30 जून 1950 को। अब मैं यहाँ एक बात बता देती हूँ, जब आपको ये दलित आत्मकथा पढ़नी है तो अन्य रचनाकारों की जो दलित आत्मकथाएँ हैं वो भी पढ़िएगा, क्योंकि परीक्षा में उस पर भी आधारित प्रश्न पूछे गए थे तो अब भी पूछे जा सकते हैं। ओम प्रकाश वाल्मीकि का जन्म कहाँ हुआ था? तो बड़ला, मुजफ्फरनगर, उत्तर प्रदेश में। अगला प्रश्न है, वाल्मीकि, ओम प्रकाश वाल्मीकि को कौन से सम्मान प्राप्त हुए हैं? तो उनको डॉक्टर भीम, डॉक्टर अंबेडकर राष्ट्रीय पुरस्कार उन्नीस सौ तिरानवे, परिवेश सम्मान उन्नीस सौ पचानवे, जयश्री सम्मान उन्नीस सौ छियानवे, कथाक्रम सम्मान 2000। तो ये सभी पुरस्कार उनको मिले हुए हैं। जूठन किस चेतना की रचना है? तो ये दलित चेतना की रचना है। सलाम कहानी संग्रह के रचनाकार कौन है? तो वो है ओम प्रकाश वाल्मीकि। देहरादून में अप्रेंटिस की नौकरी किस लेखक ने की है? तो ये की है ओम प्रकाश वाल्मीकि ने। जूठन शीर्षक आत्मकथा में मरे हुए पशु की खाल कहाँ बिक जाती थी? तो मुजफ्फरनगर के चमड़ा बाजार में जो है मरे हुए पशु की खाल भी बिक जाती थी। ठीक है, चलिए अब अगला है हंसते हुए मेरा अकेलापन मलयज के द्वारा। तो मलयज की रचना नहीं है, तो ना आने वाले कल, सदियों का संताप, बकलम खुद। तो इनमें से कोई भी रचना जो है वो मलयज की नहीं है। ठीक है, हंसते हुए मेरा अकेलापन इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक है मलयज। और इसकी विधा क्या है? तो ये डायरी साहित्य है। अब इसको आप याद ऐसे रख सकते हैं कि मैं इस साहित्य को कैसे याद रखूँ। देखिए, अकेलापन, अकेले में आदमी क्या करता है? डायरी की रचना करता है और उसको अपने अच्छे बुरे हर तरीके के दिन याद आते हैं, तो हंसते हुए अकेलेपन में वो डायरी रचना करता है। ठीक है, मलयज का मूल नाम क्या है? तो भरत जी श्रीवास्तव। मलयज का जन्म कहाँ हुआ था? तो महुई, आजमगढ़, उत्तर प्रदेश में। मोहन राकेश की कृतियाँ कौन सी नहीं है? अब यहाँ पे देखिए, घास वाली, मानसरोवर, पूस की रात, कफन, ये सारे किसकी रचनाएं हैं? ये सारी रचनाएं तो प्रेमचंद की है। अब देखिए, दरियाई घोड़ा, तिरीछ और अंत में प्रार्थना, पाल गुमरा का स्कूटर, पीली छतरी वाली लड़की। अब यहाँ पे आपसे देखिए यही पूछा गया कि कौन सी कृतियाँ नहीं है, तो पहला ही आपको देख के पता चल रहा है कि ये प्रेमचंद की रचना है, तो आपने इसको टिक कर दिया। ठीक है, अगला प्रश्न है, उदय प्रकाश के कविता संग्रह का नाम बताइए। तो सुनो का, कारीगर, कबूतर कबूतर, रात में हारमोनियम, ये तीनों उनके कविता संग्रह हैं। तो यहाँ पे उपयुक्त सभी इसका उत्तर हो जाएगा। तिरिछ कहानी कैसी है? तो ये जादुई यथार्थ पर आधारित कहानी है। अगला प्रश्न है, किस पाठ में आया है? अगर तिरिछ को देखो तो उससे कभी आंखें मत मिलाओ, आंख मिलते ही वह आदमी की गंध पहचान लेता है और फिर पीछे लग जाता है। फिर तो आदमी चाहे पूरी पृथ्वी का चक्कर लगा ले, तिरिछ पीछे पीछे आता है। तो ये किस पाठ से लिया गया है? तो ये तिरिछ पाठ से लिया गया है। निम्नलिखित आलोचना पुस्तक में से कौन सी पुस्तक मोहन राकेश ने लिखी है? तो वो है ईश्वर की आंख। अगला प्रश्न है, कौन सी पुस्तक उदय प्रकाश ने अनुदित नहीं की? तो वो है कलाकार। बाकी की जो है वो उन्होंने अनुदित कर रखी है उदय प्रकाश के द्वारा, यानी कि कला अनुभव, इंदिरा गांधी की आखिरी लड़ाई, लाल घास पर नीले घोड़े, रोमिया रोला का भारत, ये सभी अनुदित कृतियां हैं उदय प्रकाश की, ठीक है। उदय प्रकाश किस पत्रिका के सहायक संपादक रहे हैं? तो वो है संडे मेल, ठीक है। जे कृष्णमूर्ति का पूरा नाम क्या है? तो जिद्दू कृष्णमूर्ति। तो जे हम पढ़ते हैं तो जे फॉर जिद्दू, ठीक है। जे कृष्णमूर्ति के किन विषयों पर लेखन कार्य किया है? तो इन्होंने तो यहाँ पर उनके द्वारा देखिए लेखन कार्य किसका किया है? तो अध्यात्म, शिक्षा, दर्शन, इन सभी विषयों पर जो है इन्होंने रचनाएं की है। जे कृष्णमूर्ति क्या करते थे? तो वे बोलते थे, बोलते और लिखते थे, लिखते थे, कुछ नहीं करते थे तो वे बोलते थे, ठीक है। अगला है, किस पाठ में आया है? बचपन से ही आपका ऐसा वातावरण में रहना अत्यंत आवश्यक है जो स्वतंत्र पूर्ण हो। तो ये उनके संभाषण शिक्षा से लिया गया है। जे कृष्णमूर्ति क्या थे? तो ये विश्व शिक्षक थे। जे कृष्णमूर्ति की पुस्तकों के नाम बताइए। तो उनकी पुस्तक के नाम है the first and last freedom, the only revolution, Krishnamurti's notebook. तो ये सभी रचनाएं जो है जे कृष्णमूर्ति की है, ठीक है। तो चलिए ये थे कक्षा बारह दिगंत भाग दो के प्रश्नोत्तर। तो आप सभी को ये प्रश्नोत्तर कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आप सभी की तैयारी कैसी चल रही है एक बार वो भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। धन्यवाद।